तो फाइनली वीवो का जो ये <clears throat> नया ब्रांड न्यू लैपटॉप हमारे पास आ चुका है, आप मॉडल नंबर देख सकते हैं एक्स फाइव वन फाइव ई है। इसका भी अनबॉक्सिंग हम लोग करेंगे और आपको सेटअप करके पूरा बताएंगे कि इसको कैसे कैसे क्या करना है। <clears throat> ये लैपटॉप आपका आठ G B RAM, one T B hard disk और इंटेल का अलेवन जनरेशन के साथ आता है। इसमें हम लोगों ने अपने से <clears throat> क्या बोलते हैं उसको, दो सौ छप्पन जी बी का एस एस डी डलवाया है। तो इसका सेटअप करके हम या <clears throat> अभी आप लोग दिखाएंगे। पिछला वीडियो में हम लोग आपको एक ऐसे ही असूस बुक दिखाए थे, मतलब असूस का लैपटॉप, जिसमें आपको पूरा फुल सेटअप बताए थे। इसमें आपको वो चीज़ नहीं बताने वाले, इसमें जो उसमें स्किप कर दिए थे कि आप अगर मान के चलिए एस एस डी लगाते हैं और आपका पहले से विंडोज है तो उसको इसमें माइग्रेट या क्लोन कैसे कर सकते हैं, इसमें इस चीज़ को कंटिन्यू करेंगे। और आप अगर <clears throat> ये देखना चाहते हैं कि वो पहले वाला वीडियो हम लोग जो सेटअप किए थे फुल सेटअप कैसे करते हैं, मतलब आप एस एस डी नहीं लगाते तो फुल सेटअप कैसे करते हैं, तो उसके लिए अगर आपको करना है तो आप आई बटन में जो अभी लिंक आपको दिख रहा है उसको दबाकर आप वो वीडियो पूरा देख ले और उसके द्वारा सेटअप कर ले। इसमें हम आपको <clears throat> माइग्रेट और क्लोन करने के लिए सिखाएंगे। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं पहले।
हम्म।
तो चलिए इसका <clears throat> अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो ये रहा हमारा लैपटॉप जो ग्रे कलर का है, देखने में बहुत ही अच्छा और प्रीमियम लुक है और ये स्लिम भी है, आप देख सकते हैं। इसमें आपको <clears throat> एक यूएसबी पोर्ट इधर, एचडीएमआई पोर्ट इधर और ये आपका यूएसबी टी सी टाइप मिल जाता है और यहाँ पे आपका चार्जिंग पिन है। और दूसरे साइड में हम लोग चलते हैं तो ये आपका थ्री पॉइंट फाइव एम एम का ऑडियो जैक है, जिससे आप हेडफोन लगा के गाना सुन सकते हैं। और ये आपका यूएसबी है <clears throat> दो पोर्ट का। तो ये जितने भी यूएसबी आपका थ्री पॉइंट सपोर्टेड करते हैं, मतलब ये फास्ट वाला सपोर्टेड करते हैं। अब इसको अभी खोल के आपको दिखाते हैं कि इसको इसमें अभी ओएस हम लोग कैसे माइग्रेट करेंगे जो इसमें एसएसडी लगाए हैं उसमें, क्योंकि इसके साथ एसएसडी नहीं आ रहा था तो हम लोगों ने अपने से एसएसडी इसमें लगवाया है। तभी इसको आपको क्लोन और माइग्रेट करने के लिए सिखाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
Narrator by pressing Windows plus Control plus Enter.
तो अभी मैं अपना विंडोज़ फटाफट सेटअप कर लेता हूँ, उसके बाद आगे मैं बताऊँगा कि इसको कैसे माइग्रेट करना है आपको एसएसडी में।
For more accessibility press Windows plus or select the accessibility.
सो।
तो सारा प्रोसेस होने के बाद मेरा कंप्यूटर फाइनली स्टार्ट हो चुका है। अभी ये मतलब आपका हार्ड डिस्क से चल रहा है। अब आपको ये सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल कर लेना है इंटरनेट से डाउनलोड करके। उसके बाद यहाँ कुछ देर आपको वेट करना है। उसके बाद देख सकते हैं ये मेरा आ, नीचे वाला जो है एसएसडी है और ये मेरा हार्ड डिस्क है जो दिया हुआ है। अब यहाँ से आपको इसमें माइग्रेट ओएस में क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये सेकंड वाला ऑप्शन में चूज करना है, क्योंकि हम लोग सिर्फ सिस्टम पार्टीशन मतलब जो भी है ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको बस कॉपी करने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पे आप जो पार्टीशन में आपको करना है, यानी कि आपको यहाँ पे अपना एसएसडी सेलेक्ट कर लेना है और आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शन होगा, यहाँ पे छेड़छाड़ नहीं करना है, यहाँ पे आपको ऐसा नेक्स्ट करना है और ओके दबा देना है और उसके बाद फिनिश करना है। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई करना है और उसके बाद यहाँ पे येस क्लिक करना है। उसके बाद ये कुछ देर का टाइमिंग लगता है, ये सारा प्रोसेस कर लेगा। चलिए तो यहाँ पे सारा चीज़ हो चुका है। अब यहाँ पे ओके क्लिक करना है और उसके बाद इसको कट कर देना है और यहाँ पे येस में क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको अपना सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है और आपको अपना बायोस में जाना है। तो मैं अपना बायोस की दबा लेता हूँ जिससे मैं बायोस में जा सकता हूँ। हर लैपटॉप या कंप्यूटर का जनरली डेल बटन रहता है स्टार्टिंग के टाइम, इसमें F2 को प्रेस करके रखना पड़ता है Asus laptop में। तो जब ये चालू होगा तो मैं F2 दबा दूंगा। उसके बाद देखते हैं इसमें कैसे अगला स्टेप आपको करना है वो बताते हैं। अब यहाँ पे आपको अपना सेटिंग में जाना है और यहाँ पे एडवांस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे बूट वाला ऑप्शन में जाना है। अब देख सकते हैं यहाँ पे दोनों में दिखा रहा है आपका बूट वाला ऑप्शन। ये आपका पहला है जो आपका हार्ड ड्राइव है और ये नीचे वाला जो एसएसडी है। तो यहाँ पे हमको चेंज कर देना है और यहाँ पे ये वाला दूसरा कर देना है। तो पहला में आपको अपना एसएसडी सेलेक्ट कर लेना है, जो कि ये मेरा एसएसडी है, मतलब हमको पता है, और ये वाला आपका मेरा हार्ड डिस्क है। तो फर्स्ट बूट ड्राइव में आपको ये यहाँ पे आपको सेलेक्ट करके और अपना एसएसडी सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं F10 दबाने से सेव होता है, तो F10 दबा के ओके दबा देना है। अब ये वेट करना वेट करना आपको। अब अब जो बूट होगा ये एसएसडी के द्वारा बूट होगा।
तो फाइनली ये एसएसडी से बूट हो रहा है। देख सकते हैं एसएसडी से कितना जल्दी ये ओपन हो गया। अब यहाँ पे आपको अपना विंडोज़ का पासवर्ड डाल लेना है जिससे ये ओपन हो जाए। तो देख सकते हैं ये सिस्टम फाइनली स्टार्ट हो चुका है। अब अब आपको क्या करना है, इसमें आप पहले तो अपना ये आइकॉन जो होता है वो ले आए डेस्कटॉप वाला, जिसमें आपको आइकॉन, तो इसके लिए आपको पर्सनलाइजेशन में जाना है। और पर्सनलाइजेशन में जाने के बाद आपको यहाँ पे पर्सनलाइजेशन के बाद आपको यहाँ पे थीम सेलेक्ट करना है। थीम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डेस्कटॉप आइकॉन में आना है और यहाँ पे आपको जो जो आइकॉन चाहिए उसमें दे के यहाँ पे दबा देना ओके। और उसके बाद आपका दिस पीसी में मैनेज में जाना है। एक बार तो आप ओपन करके देख लें कि आपका सारा फाइल कॉपी हुआ है कि नहीं। और अभी आप देख सकते हैं ये एसएसडी से ही बूट हुआ है मेरा और हार्ड ड्राइव इसका नहीं शो कर रहा है, तो उसको शो करने के लिए हम लोग यहाँ पे मैनेज में जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे डिस्क मैनेजर में जाएंगे। अब देख सकते हैं यहाँ पे ये शो इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि इसमें जो, जो इसका लेटर रहता है वो अनलोकेट हो गया। तो हमको यहाँ पे क्या करना है, आपको सारा यहाँ पे आपको सारा वॉल्यूम को डिलीट कर देना है क्योंकि हमारा जो ओएस है वो कम्प्लीटली कॉपी हो चुका है। और उसके बाद आपको जितना भी ड्राइवर चाहिए यहाँ से आपको बना लेना है। तभी तो इसमें बहुत सारा रिकवरी चीज़ है तो जिसके कारण ये नहीं करने दे रहा है। तो चलिए मैं इसको ठीक से कर लेता हूँ। उसके लिए आप आ, ये खोलिए और यहाँ पे सीएमडी लिख के सर्च कीजिए और इंटर दबाइए। उसके बाद यहाँ आपको लिखना है डिस्क पार्ट और इंटर दबा देना है। उसके बाद आपको येस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है लिस्ट डिस्क और इंटर करना है। उसके बाद आपको सेलेक्ट डिस्क और यहाँ पे आपको अपना हार्ड ड्राइव का जो होगा, जो जिसमें पहले था वो वाला आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ मेरा जीरो है तो मैं जीरो डाल के इंटर दबा देना। अच्छा, मैंने जीरो लिखा ही नहीं, डायरेक्ट इंटर दबा दिया मिस्टेक से। तो यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है, ये आ गया आपका। उसके बाद यहाँ पे जीरो दे के आपको यहाँ पे जीरो देकर इंटर कर देना। उसके बाद यहाँ पे क्लीन आपको लिख देना है और इंटर कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको एग्जिट कर देना है।
और यहाँ पे आपको एग्जिट कर लेना है। आप देख सकते हैं ये आपका पूरी तरह से ये ऑफलाइन में चल गया। उसके बाद यहाँ पे आपको इनिशियलाइज कर लेना है और एम बी आर में रोके दबा देना है इसको। और उसके बाद आपको जिसे भी इसका पार्टीशन क्रिएट करना है, जितना जितना जीबी का तो क्रिएट लेना। फिलहाल मैं तीन पार्टीशन क्रिएट करूँगा। एक मेरा दो सौ जी बी का रहेगा, दूसरा भी मेरा दो सौ जी बी का रहेगा। आपको जितना मन है आप अपने अनुसार क्रिएट कर सकते हैं। और ये जो मेरा लास्ट वाला पार्टीशन रहेगा ये ज़्यादा रहेगा, तो यहाँ मैं इसको आप देख सकते हैं सारा दिखने लगा। अब यहाँ से आप इसको रीनेम कर दें। तो इस तरह से कोई भी नया आपका पीसी रहे उसका आप अगर विंडोज़ को माइग्रेट करना चाहें तो कर सकते हैं।